आज हम बात करने जा रहे हैं EQUIVALENT फ्रैक्शंस के बारे में। EQUIVALENT फ्रैक्शंस, और जैसा कि इन फ्रैक्शंस का नाम है, ठीक वैसा ही इन फ्रैक्शंस का काम भी है। मेरे कहने का मतलब है कि दो फ्रैक्शंस EQUIVALENT तब होते हैं जब वो अलग-अलग नंबर्स से बने हुए होते हैं, लेकिन वो सेम चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। चलिए इसे समझने के लिए हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। तो मान लेते हैं कि मेरे पास, मेरे पास है फ्रैक्शन वन बाई टू। तो वन बाई टू का आखिर मतलब क्या होता है, इसे हम कैसे समझ सकते हैं? तो इसके लिए चलिए मान लेते हैं कि मेरे पास एक गर्मा-गर्म अभी ताज़ा-ताज़ा पिज़्ज़ा है। ये है मेरा पिज़्ज़ा और मैं अपने पिज़्ज़ा को थोड़ा सा सुंदर बना देती हूँ। यहाँ पर इस पिज़्ज़ा की खूब सारी टॉपिंग्स है और इस पिज़्ज़ा में खूब सारी चीज़ है। तो ये है मेरा पिज़्ज़ा और इस पिज़्ज़ा की मदद से हम वन बाई टू को कैसे समझ सकते हैं? तो वन बाई टू का मतलब बस इतना ही है कि अगर मैं अपने इस पिज़्ज़ा को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करती हूँ, तो चलिए हम अपने इस पिज़्ज़ा को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं। यहाँ पर ये हो गए मेरे टू इक्वल पार्ट्स और मान लेते हैं कि इन दोनों इक्वल पार्ट्स में से मैं एक पार्ट खा जाती हूँ। मैं ये वाला पार्ट इस पिज़्ज़ा का खा लेती हूँ। तो हम कह सकते हैं कि मैंने टू इक्वल पार्ट्स में से वन इक्वल पार्ट इस पिज़्ज़ा का खा लिया है, यानी कि मैंने इस पिज़्ज़ा का वन बाई टू खा लिया है। तो ये तो एक तरीका हो गया इस बात को दिखाने का कि मैंने इस पिज़्ज़ा का आधा हिस्सा खा लिया है। लेकिन अगर मेरे पास इस पिज़्ज़ा के दो टुकड़े के बजाय चार टुकड़े होते तो हम इस बात को कैसे कहते? यानी कि एक पहले दूसरा पिज़्ज़ा ले आते हैं यहाँ पे, ये आ गया मेरा दूसरा पिज़्ज़ा। और अगर अब मैं इस पिज़्ज़ा के दो बराबर टुकड़ों के बजाय चार बराबर टुकड़े कर देती तो यहाँ पर ये हो गए दो बराबर टुकड़े। और अगर मैं इसे इस तरीके से काट दूं तो यहाँ हो गए मेरे पास कुल चार बराबर टुकड़े, यानी कि मेरे पास यहाँ पर कुल चार बराबर टुकड़े हैं। अगर मैं इस पिज़्ज़ा का एक टुकड़ा खाने के बजाय ये वाला टुकड़ा खा लेती हूँ, एक टुकड़ा यहाँ से खा लेती हूँ और ये दूसरा टुकड़ा भी खा लेती हूँ, तो अब मैंने कुल कितने टुकड़े खा लिए हैं? तो हमारे पास थे चार टुकड़े और मैंने अब चार टुकड़ों में से कुल दो टुकड़े खा लिए हैं, यानी कि हम इस चीज़ को टू बाई फोर इस फ्रैक्शन के तरीके से दिखा सकते हैं। इसका मतलब है कि मैंने फोर इक्वल पीसेस में से टू इक्वल पीसेस खा लिए हैं। लेकिन अगर हम यहाँ इन दोनों पिज़्ज़ाज को देखें तो हम देख सकते हैं कि जितना पिज़्ज़ा मैंने यहाँ पर खाया था, ठीक यहाँ पर भी मैं उतना ही पिज़्ज़ा खा रही हूँ। भले ही हमने यहाँ पर पिज़्ज़ा के ज़्यादा टुकड़े कर दिए हैं, लेकिन हम उतना ही पिज़्ज़ा खा रहे हैं जितना कि हम यहाँ खा रहे थे। तो हम कह सकते हैं कि ये दोनों चीज़ें आपस में बराबर हैं और ये एक ही चीज़ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो इसी तरीके से वन बाई टू भी टू बाई फोर के बराबर है और ये दोनों हमें एक ही बात बता रहे हैं।
तो चलिए इस बात को थोड़ा और अच्छे से समझ लेते हैं और इसे समझने के लिए मैं यहाँ पर एक और पिज़्ज़ा ले आती हूँ। ये आ गया मेरा तीसरा पिज़्ज़ा। तो अब इस पिज़्ज़ा को मैं कुल आठ बराबर टुकड़ों में बांट दूँगी। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हो गए दो बराबर टुकड़े, ये हो गए चार बराबर टुकड़े। यहाँ पर मैंने इन टुकड़ों को भी बांट दिया और ये बांट दिया मैंने इन्हें आठ बराबर टुकड़ों में। तो यहाँ पर हमारे पास हैं आठ बराबर टुकड़े और अब अगर मैं इन आठ बराबर टुकड़ों में से कुल चार टुकड़े खा लेती हूँ, मान लेते हैं कि मैंने ये वाले चार टुकड़े खा लिए हैं। मैं अच्छे से इसे शेड करना चाहती हूँ, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप लोग थोड़ा मेरे साथ रहिएगा इस पे। तो यहाँ पर मैंने कुल चार बराबर टुकड़े खा लिए हैं इस पिज़्ज़ा के। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि हमने चार बराबर टुकड़े खा लिए हैं कुल आठ टुकड़ों में से, यानी कि हमने इस पिज़्ज़ा का फोर बाय एट खा लिया है। लेकिन अगर हम यहाँ पर इन तीनों पिज़्ज़ाज को देखते हैं तो देख के तो ऐसा लग रहा है कि हमने सभी पिज़्ज़ाज में से बराबर ही खाया है। यहाँ पर इतना टुकड़ा ये मुझे इतने टुकड़े के ही बराबर दिख रहा है और ये टुकड़ा भी इतने ही टुकड़े के बराबर दिखाई दे रहा है। यानी कि दरअसल में हमने इन सभी पिज़्ज़ाज में से बराबर पिज़्ज़ा ही खाया है। इसका मतलब हुआ कि ये तीनों चीजें आपस में बराबर हैं, यानी कि four by eight is equal to two by four which is equal to one by two. यहाँ इन सभी के नंबर्स अलग अलग हैं, लेकिन ये सेम चीज को रिप्रेजेंट करते हैं और इसलिए हम इन्हें EQUIVALENT फ्रैक्शंस कहते हैं। लेकिन अगर हम नंबर्स के टर्म्स में सोचें तो यहाँ पर इन सभी नंबर्स में, यहाँ इन सभी फ्रैक्शंस में क्या रिलेशन है? तो अगर हम वन बाई टू और टू बाई फोर को देखें तो डिनोमिनेटर में टू से फोर तक पहुँचने के लिए मुझे टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना होता है और हम देख सकते हैं कि न्यूमरेटर में भी वन से टू तक पहुँचने के लिए मुझे अपने न्यूमरेटर को भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा। यानी कि जिस नंबर से मैंने अपने डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई किया है उसी नंबर से मैंने अपने न्यूमरेटर को भी मल्टीप्लाई किया है और मुझे एक EQUIVALENT FRACTION मिला है। और अगर हम टू बाई फोर और फोर बाई एट की भी बात करें तो यहाँ पर फोर से एट में पहुँचने के लिए मैंने फोर को टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया है और इसी तरीके से टू से फोर में पहुँचने के लिए मैंने टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई किया है। तो हम देख सकते हैं एक पैटर्न यहाँ पे, यानी कि अगर हम किसी भी फ्रैक्शन को, किसी भी फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को, न्यूमरेटर ये ऊपर वाला नंबर होता है और डिनोमिनेटर ये नीचे वाला नंबर, अगर हम किसी फ्रैक्शन के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें एक EQUIVALENT FRACTION मिल जाता है। तो चलिए इस बात को और अच्छे से समझने के लिए हम EQUIVALENT फ्रैक्शंस पे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। इसे मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेती हूँ। यहाँ पर हम जगह बना लेते हैं अपने एग्जाम्पल्स के लिए।
तो मान लेते हैं कि मेरे पास है फ्रैक्शन थ्री बाय फाइव और अगर हम वही प्रिंसिपल यहाँ लगाएँ जो हमने अभी पढ़ा, यानी कि अगर हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें एक EQUIVALENT FRACTION मिलेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं ले लेती हूँ नंबर सेवन और मैं अपने न्यूमरेटर को भी सेवन से मल्टीप्लाई करूँगी और मैं अपने डिनोमिनेटर को भी सेवन से मल्टीप्लाई करूँगी। तो यहाँ हमें क्या मिलेगा? तो three times seven, three times seven होता है ट्वेंटी वन और फाइव टाइम्स सेवन होता है थर्टी फाइव के बराबर। तो हम कह रहे हैं कि three by five is equivalent to twenty one by thirty five. तो यहाँ ये दोनों चीजें आपस में बराबर कैसे होती हैं, इसे समझने के लिए हम चलिए इसे देखते हैं। हम देखते हैं सेवन बाय सेवन को और हम जानते हैं कि जीरो के अलावा अगर हम किसी और नंबर को उसी नंबर से डिवाइड करें तो हमें मिलता है वन, यानी कि सेवन डिवाइडेड बाय सेवन ये बराबर होता है वन के। तो यहाँ पर ये पूरी चीज ये हमें यही बताती है कि दरअसल हम यहाँ पर थ्री बाई फाइव को वन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं और अगर हम किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें वही नंबर वापस मिल जाता है, यानी कि यहाँ पर ये चीज थ्री बाई फाइव के ही बराबर होगी। इसका मतलब twenty one by thirty five three by five के ही बराबर होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं इसे अच्छे से समझने के लिए। इस बार मान लेते हैं कि मेरे पास है, मेरे पास है फाइव बाई ट्वेल्व और मुझे दे रखा है कि ये बराबर है, ये बराबर है मेरे पास डिनोमिनेटर में है थर्टी सिक्स और मुझे मेरा न्यूमरेटर नहीं दे रखा। तो हम यहाँ फिर से EQUIVALENT FRACTIONS वाला लॉजिक लगा सकते हैं, यानी कि अगर हमें डिनोमिनेटर में ट्वेल्व दिया हुआ है और ट्वेल्व से थर्टी सिक्स तक पहुंचने के लिए हमें ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करना पड़ता है थ्री टाइम्स, और क्योंकि हम ट्वेल्व को थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हैं इसीलिए हम अपने न्यूमरेटर को भी थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे। तो फाइव टाइम्स थ्री ये होता है फिफ्टीन के बराबर। तो हम कह सकते हैं कि फाइव बाई ट्वेल्व ये इक्विवेलेंट है फिफ्टीन बाई थर्टी सिक्स के। और हम यहाँ पर अपने इस चीज़ को अपने पिज्जाज की मदद से भी समझ सकते हैं, यानी कि अगर मैंने अपने पिज्जा के ट्वेल्व इक्वल पीसेस किए होते और उनमें से फाइव इक्वल पीसेस खा लिए होते तो ये यही कहने के बराबर है कि मैंने अपने पिज्जा के थर्टी सिक्स इक्वल पीसेस किए हैं जिनमें से मैंने फिफ्टीन पीसेस खा लिए हैं।